नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बहुत बड़ी ब्रेकिंग खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे बड़ी खबर इस वक्त की यह है कि चीन से जारी तनाव के बीच भारत सरकार ने चीन के उनसठ ऐप्स पर भारत में प्रतिबंध लगा दिया है। जी हां, उनसठ ऐप्स भारत में बैन कर दिए गए हैं और इन ऐप्स में TikTok समेत तमाम ऐसे ऐप्स हैं जिनकी डाउनलोडिंग भारत में ही करोड़ों में थी और जो करोड़ों लोग उनको इस्तेमाल कर रहे थे। ये सारे ऐप्स की हम आपको जानकारी एक एक करके देते हैं। उसके पहले हम आपको बता दें कि ये सवाल सरकार पर बहुत लंबे समय से उठ रहा था कि जब भारत कठोर एक्शन की बात करता है चीन के खिलाफ, चीन पर जब वो भारत के साथ जो सीमा पर खिलवाड़ हो रहा है उस पर अगर भारत सरकार कोई एक्शन लेने की बात करती है तो वो दिखता क्यों नहीं। और मोदी सरकार ने वो बड़ा एक्शन ले लिया है जो कि चाइना की कमर तोड़ने वाला एक्शन है। अब इन उनसठ ऐप्स को जो बैन किया है भारत सरकार ने, उसमें कारण दिया गया है कि ये उनसठ मोबाइल ऐप्स भारत की संप्रभुता, अखंडता और भारत की रक्षा, राज्य की सुरक्षा और सार्वजनिक व्यवस्था के लिए पूर्वाग्रहपूर्ण थे, माने ये असुरक्षित थे, हमारे लिए खतरनाक थे। अब जो TikTok, जो सबसे बड़ा एक विवाद का विषय शुरू से रहा है, वो बैन हो गया है। उसके अलावा दोस्तों हम आपको बताएं, SHAREit, जो फाइल ट्रांसफर करने के लिए SHAREit एक बहुत लोकप्रिय ऐप था। Helo, जिस पर Helo के करोड़ों यहाँ पर यूजर्स हो गए थे भारत में, वो तमाम तरीके के वीडियोस उसमें अपलोड करते थे, वो बैन हो गया है। UC browser, UC browser, UC news और UC Browser, ये लगभग हर फोन में, और ख़ास तौर पर ये सारे ऐप्स हमको जो चाइनीज़ फ़ोन हम खरीदते थे, वीवो, ओप्पो वगैरह, उन सब में ये ऑटोमेटिकली आपको इंस्टॉल्ड मिलते थे। ये ऐप मतलब यूपी यूसी से जुड़े सारे ऐप्स, UC Browser भी बैन हो गया है। Likee एक आप बहुत लोकप्रिय है, ये भी एक ऐप था Likee। और WeChat, WeChat जो कि एक तरीके से व्हाट्सअप का एक विकल्प था, क्योंकि चाइना में व्हाट्सअप यूज़ नहीं होता है, चाइना में सब कुछ WeChat पे होता है। ये चाइना का व्हाट्सअप कह सकते हैं इसको हम। ये WeChat भी भारत में बैन कर दिया गया है। तो TikTok, SHAREit, Kwai, Kwai एक बहुत बड़ा ऐप है, बहुत बड़ी कंपनी है, Kwai के ऐप यहाँ बैन हो गए हैं। UC Browser जैसे मैंने आपको बताया वो बैन, Helo बैन हो गया, Likee बैन हो गया, Virus Cleaner, ये एक बार बार आ, हम देखते थे हमारे फ़ोन में आता था पॉपअप इसका कि जब भी कभी Virus Cleaner, Virus Cleaner, वो बैन हो गया है। एक ब्राउज़र और था बहुत लोकप्रिय, एपुस, APUS, एपुस, वो भी बैन हो गया है। Newsdog, Newsdog एक न्यूज़ एप्लीकेशन था जिसमें कि तमाम वेबसाइट्स के जैसे खबरें जो होती हैं वो Newsdog के ज़रिए वो आती थी और ये भी Newsdog भी इंस्टॉल्ड होता था ज़्यादातर चाइनीज़ फ़ोन में, ये बैन हो गया है। UC News, सबसे बड़ी खबर ये UC News, UC News ने तो लगभग न्यूज़ वेबसाइट और डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कब्जा कर लिया था और ये माना जा रहा था कि कंटेंट का बहुत बड़ा हिस्सा जो है चाइना के हाथ में चला गया है UC News के ज़रिए। UC News का बहुत बड़ा सेटअप भारत में यहाँ पर गुड़गांव में है भी और ये UC News एक, एक तरीके से जो इसने बहुत लोगों को जोड़ के अपने साथ खबरें लिखवाई, आर्टिकल्स लिए, ये UC News बैन हो गया है। Cam Scanner, Cam Scanner भी दोस्तों एक बहुत लोकप्रिय ऐप था जिसमें कि फ़ोन के ज़रिए डॉक्यूमेंट्स स्कैन होते थे, वो बैन हो गया है। Bigo Live, Bigo Live एक जो ऐप था जिसमें कि लाइव चैटिंग करते थे ब्रॉडकास्टर्स के साथ, होस्ट के साथ, इसमें लड़कियां लड़के जो है होस्ट आते थे और लोग उनसे लाइव चैटिंग करते थे, ये Bigo Live ये भी बैन हो गया है। You video, you video भी एक ऐप था जो कि जिसपे कि वीडियो शेयर होते थे, वो you video जिसमें कि तमाम तरीके के जो मान लीजिए किसी को ग्रीटिंग्स देनी है, किसी को बर्थडे विशेस देने हैं, किसी को आ, कोई भी विश भेजनी है तो उसके लिए एक टेम्पलेट्स ये इसमें पड़े होते थे और इन टेम्पलेट्स में लोग अपने फ़ोटो लगाकर वो भेजा करते थे, वो you video भी बैन हो गया है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं दोस्तों कि YouCam makeup, Mi Community, CM Browser, Virus Cleaner मैंने आपको बताया, ROMWE, Club Factory, Beauty Plus, QQ Mail, Weibo, Xender, QQ Music, QQ Newsfeed और इसके अलावा SelfieCity, Mail Master, Parallel Space 31, Mi Video Call, Xiaomi का, WeSync, ES File Explorer, Explorer, Viva Video, Meitu, Vigo Video, Vigo Video भी ऐसा ही था जो कि लाइव चैट के लिए था, ये भी बैन हो गया है। Cache Cleaner, DU App studio, Cache Cleaner ये फ़ोन में मेमोरी वगैरह क्लीन करने के लिए जो था वो भी बैन हो गया है। DU Browser, Hago Play With New Friends, Cam Scanner मैंने बताया आपको, Wonder Camera ये भी बैन हो गया है, Photo Wonder ये भी बैन हो गया है, QQ Player, We Meet, Sweet Selfie, Baidu Translate, Vmate, QQ International समेत तमाम ऐसे ऐप्स हैं जो कि बैन कर दिए गए उनसठ ऐप्स। इनकी लिस्ट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे देख सकते हैं, पूरी उनसठ ऐप्स की लिस्ट। और ये आज के बाद ये प्रतिबंधित हो गए हैं और ये एक बहुत बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि उनसठ उनसठ ऐप से करोड़ों अरबों रुपए का बिजनेस भी चाइना भारत से करता था और ये ऐप्स इतने ज़्यादा हमारे यहाँ इंस्टॉल्ड थे कि ये लगभग एक हमारे जीवन का हिस्सा बनते चले जा रहे थे। इनको भारत सरकार ने बैन कर दिया है और इसका क्या प्रभाव होता है ये अब हम देखेंगे। लेकिन मोदी सरकार ने जो एक सख्त संदेश, जो एक ठोस मैसेज चाइना को देना था कि जिसके आर्थिक रूप से तोड़ने की जो बात थी उसको, उसमें एक बड़ा कदम है। इसमें जो भी कोई अपडेट होगा हम आपको लेकर फिर हाजिर होंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।